आपका पहला सवाल है, सांप लगातार कितने सालों तक सो सकते हैं? आपके ऑप्शन है ए तीन साल, बी पाँच साल, सी एक साल, डी दो साल। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए तीन साल। आपका दूसरा सवाल है, प्लास्टिक सर्जरी का आविष्कार कौन से देश में हुआ था? आपके ऑप्शन है A America, B Japan, C Bharat, D चीन। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी भारत। आपका तीसरा सवाल है, किस मुगल बादशाह के समय मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? आपके ऑप्शन है A Akbar, B Aurangzeb, C Babur, D Shahjahan. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी औरंगजेब। आपका चार नंबर सवाल है, सबसे ज्यादा क्रिकेट मैच जीतने वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है A Bharat, B England, C Bangladesh, D Australia. आपका सही जवाब है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। आपका पाँच नंबर सवाल है, एक ही पारी में दस विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन हैं? आपके ऑप्शन है A Anil Kumble, B Sachin Tendulkar, C Rahul Dravid, D M S Dhoni. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए अनिल कुंबले। आपका छह नंबर सवाल है, सबसे पहले बल्ब किस देश ने बनाया था? आपके ऑप्शन है A Bharat, B Japan, C America, D Korea. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी अमेरिका। आपका सात नंबर सवाल है, बंदर कौन से देश का राष्ट्रीय पशु है? आपके ऑप्शन है ए जापान का, बी अफ्रीका का, सी सेंट्रल देश का, डी पाकिस्तान का। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी सेंट्रल देश का। आपका आठ नंबर सवाल है, पीला गुलाब कहाँ पर पाया जाता है? आपके ऑप्शन है A Bharat, B Japan, C America, D रूस।
आपका सही जवाब है ऑप्शन ए भारत। आपका नौ नंबर सवाल है, कौन से देश के लोग सांड से लड़ते हैं? आपके ऑप्शन है A Germany, B Spain, C Japan, D America. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी स्पेन। आपका दस नंबर सवाल है, ज्यादा लिपस्टिक लगाने से कौन सी बीमारी का खतरा रहता है? आपके ऑप्शन है A skin infection, B malaria, C cancer, D कब्ज। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी कैंसर। आपका ग्यारह नंबर सवाल है, भारत के अंतिम हिंदू राजा कौन थे? आपके ऑप्शन है A Prithviraj Chauhan, B Shivaji, C Maharana Pratap, D Aurangzeb. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए पृथ्वीराज चौहान। आपका बारह नंबर सवाल है, फलों का राजा किसे कहते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए सेब, बी आम, सी केला, डी अनार। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी आम। आपका तेरह नंबर सवाल है, केदारनाथ मंदिर का निर्माण किसने किया था? आपके ऑप्शन है ए राम ने, बी कृष्ण ने, सी पांडवों ने, डी असुरों ने। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी पांडवों ने। आपका चौदह नंबर सवाल है, हाई कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी? आपके ऑप्शन है A Fatima Bibi, B Indira Gandhi, C Geeta Singh, D Subhadra Kumari. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए फातिमा बीबी। आपका पंद्रह नंबर सवाल है, बॉलीवुड में शहंशाह किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है A Shahrukh Khan, B Salman Khan, C Amitabh Bachchan, D Sunny Deol. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन। आपका सोलह नंबर सवाल है, डॉक्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ए वैद्य चिकित्सक, बी रक्षक, सी मददकर्ता, डी कार्यकर्ता।
आपका सही जवाब है ऑप्शन ए वैद्य चिकित्सक। आपका सत्रह नंबर सवाल है, इंजीनियर को हिंदी में क्या कहेंगे? आपके ऑप्शन है ए सहायक, बी अभियंता, सी हेल्पर, डी रक्षक। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी अभियंता। आपका अठारह नंबर सवाल है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए ग्यारह नवंबर को, बी पंद्रह दिसंबर, सी बीस फरवरी, डी तेईस मार्च। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए ग्यारह नवंबर को। आपका उन्नीस नंबर सवाल है, देश के पहले गृहमंत्री कौन थे? आपके ऑप्शन है A Amit Shah, B Rajnath Singh, C Rajendra Singh, D Sardar Vallabh Bhai Patel. आपका सही जवाब है ऑप्शन डी सरदार वल्लभ भाई पटेल। आपका बीस नंबर सवाल है, भारत की पिंक सिटी किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है A Jaipur, B Delhi, C Agra, D Mumbai. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए जयपुर।